चलिए दोस्तो, आज हम खुश रहने का राज जानते हैं एक आदमी बहुत पहुंचे हुए सादू के पास गया और उनसे पूछने लगा कि महराज जीवन में खुश रहने का क्या राज है सादू महराज ने पासी पड़े एक भारी से कलश को उठा कर उस व्यक्ति के सिर्फ पर रख दिया और उसका अपने पास खड़े रहने को कहा वह व्यक्ति काफी देर से इम से खड़ा रहा और फिर जब उसका दर्द बरदाश से बाहर हो गया तो उसने सादू से विंती की तो सादू ने कलश नीचे रखने को कहा जब व्यक्ति ने कहा कि वह कुछ समझ नहीं पाया तब महराज बोले कि यही तो खुश रने का राज है जब तक हम कलश रुपी बोज नीचे नहीं रख देते हम खुश कैसे रह सकते हैं तो दोस्तो हमारे सब के जीवन में ऐसी चोटी बड़ी बाते होती रहती हैं जिनका बोज हम जीवन भर उठाते हैं जबकि असली खुशी तो उनको छोड़ने में हैं वो कहते हैं ना, Life Must Move On बड़े बड़े देशों में ऐसी चोटी चोटी बाते होती रहती हैं चलिए फिर मिलेंगे, कभी अलवीदा न कहना